तो गाई तो इसमें जो प्रोब्लम हो रही है हमारे कुछ भाईयों को कि इसका नो रिसोर्स फाउंड प्लीस डाउम्लोड क्यों आने लग जा रहा है तो मैंने आपको इन्विंसिवल वाली वीडियो में भी बताया था कि यह प्रोब्लम क्यों हो रही है और इसका क्या इसमें क्या है नो रिसोर्स फाउंड प्लीस डाउम्लोड का आइकन हमने लाया गया है क्योंकि आपको हम बता सके कि किस प्रकार से यह प्रोब्लम होती है यह नो रिसोर्स फाउंड हमारी वैसे हमने कर रहा है क्योंकि हम आपको लिए एक वीडियो बनाना चारहें थे कि अ किनेक्ट दा वाच यूएसबी और ये डिवाइस नेम बगेर आ रहा है और एक ये साइड आ रही है साइड पे आप अगर पिजिट करेंगे न तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा तो आप नाहीं करें तो ही बेतर है तो इसका सलूशन गाई से कि ये आप कस्टूमर क ये देखे कुछ ये साइखनाने लग गया हमने ये बटन दबाया तो ये देखिए पापस से ये ओफ हो गई है बोच तो देखिए इसका एक ही सॉलूशन है आप कस्टूमर के इरस से बात कर लीजिए पहले और फिर टीकट रेस करिए वो कैसे रेस करना है मैं आपको इसमे मदद सॉल्फ होगी नहीं कोई भी मदद नहीं मिलेगी मतलब मेरा इसाब तो देखिए उस प्रकार से आपको आने लग जाएगा नोर रिसर्स पाउंड करके और इसी वीडियो में मैं आपको बताऊं किस प्रकार से चलिए बढ़ते हैं वीडियो की साइट तो कैसे करते है आपको बता देंगे चलिए इसक्रीन की तरह बढ़ते हैं तो देखिए कुस प्रकार से आपको आएगा है तो आपको गूगल क्रोम खोल लेना है वहां पे एक लिंक देदूंगा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में वो लिंक आपको इस पर ओपन कर लेनी है तो देखिए टि सब्सक्रिप्राण करना इसमें टिकेट रेस करने में एक भी आप चेक करके कर लिएगा कि कोई दिक्कत ना हो और यह देखिए हम आप एक number डाल लेंगे बस आपको दिखाने के लिए और आप अपने हिसाब से एक number डालिए जो आपको call कर सके बंदा आप अपना number डालिएगा यह हमने ज़स्ट आपको दिखाने के लिए और यह के alternative आपको एक number देना पड़ेगा त कौन से सेलर से आपने बोच वाय करी थी हैं तो आप देख सकते हैं बहुत सारे सेलर सारे हैं तो हम ने Amazon से purchase कि थी तो हम यहाँ पे Amazon देख लेंगे यह देखिए Amazon आगया इवी देखे नीचे करते हैं स्क्रोल डाउन करते हैं आघ यह लिखा प्ली स्फेल करेक्ट प्रोडख क्टेगरी होउने की देख लेगे देख लीजिए मेरी रउनम रख सहाथ लाश्ट में गाई से देखिए आगे infinity इस पे हम click कर लेंगे अब यहां लिखा please select product color और यह list दे रहा है आपको नीचे इस पे click कर लेंगे तो हमारा गाई silver है तो हम silver पर कर लेंगे आपको जो भी हो अब उस color पर आप click हुए क्लिक कर सकते हैं यह देखिए आम नीचे लिखा फ्लीसस appropriate complaint यह देख सकते बिलओ दीलिस्ट आप इस लिस्ट में देख सकते हैं आपकी क्या problem है वैसे जो problem हैió रिसोर्स फांट क слण की इस आपइस कहीं दिखेगी इस प्रकार से आप क्लिक कर लिए और आपको यहां प्लीज मेंशन यूर इसू तो यहां पर आप उतना इसू मेंशन कर सकते देखिए जैसे में मेंशन कर रहा हूं आप भी इस प्रकार से मेंशन कर सकते हैं भागी आप अपनी साब से मेंशन कर सकते हैं यह देखिए मैं कुछ उस प्रकार से लिख रहा हूं माय फायर बोल्ट इंफिनिटी शो फोईंग और आप यह में साथ देखिए याद कर लीजिए और यहां रिसोर्स फाउंड लिख दिया हमने गईस आप भी कुछ प्रकार से लिख सकते हैं आपकी प्रोबलम लिख देंगे हमागे आपकी मर्जी आपको कैसे लिखना है यहँआ पर इंबोईस की है कॉमपी लग जाएगी यहां पर इंबोईस और यहां पर बगेर आपको मैं लिख दूंगा not good और यहां पर आपको एक file attach कर देनी invoice की तो देखे मैं आपना invoice attach कर देता हूँ यहाँ यहाँ यह देखे हम देख लेंगे invoice कहा है हमारी file में यह देखी यह रहा guys invoice 23 जेन को हम देख लेंगे हमारे download किया था हमने तो देखे upload हो चुकी है order ID आपको यहाँ पर इंटर करनी है आपकी order ID आपको मिल जाएगी Amazon पर हमने गाइस कॉपी करके रखा है कॉपी के हम तो कुछ भी डाल देंगे आप अपना order ID डालिएगा ध्यान से यह मैं जास्ट आपको दिखाने के लिए order ID डाल रहा हूं यह तो बहुत से भायों को लगेगा कि order ID आपकी order ID नहीं है ऐसी में दिखा रहा हूं invoice number आपको invoice में दिख जाएगा तो आप आसानी से अब यहां पर आपको quantity और amount डालना है यहां पर आपको अपना address मेंशन करना जिस पर डिलेवरी करवानी हो replacement product की और pick up की तो आप देख सकते हैं कि इस परकार से आपको डाल देना में आपको इस दिखाने के लिए कि indoor का address डाल देता हूं यह देखिए पालदा इंदोर कर दिया मैंने आप अपने हिसाब से अपना पूरा address फिल कर लिए जियेगा धियान से landmark बगेरा सब यह देख लि लिख लेते हैं आप देख लिजिए आपकी हिसाब से रेसिडेंस बगेर आपको पूरा रहं से डालना की बंदा जब आए आपका पीक अप करने तो उसको कोई दिक्कत ना हो यह देखे को इस प्रकार से आपको दिख जाएगा यहाँ पर प्लीस इंटेरियोर करेक्ट सिटी नेम डाल देना है तो मैं इंदोर से ही तिंदोर डाल दूँगा आप जहां से भी आप वहां का डाल दीजिए देख लिजिए अब यहाँ पर लिखा प्लीस सिलेक्ट कंटर यह देख लिए यहाँ पर दिख जाएगा आपको इस टेट आपको दिख जाएगा इस टेट आप अपनी साफ कर लिजिए जहां पर भी आपका स्टेट लगता हो मेरा मध्यप्रदेश इंदोर सिलेक्ट कर लूँगा यहाँ लिखा दिखिए प्लीस टीक यह आपको सेम इस पर क्लिक कर देंगो और यहां से सब्मिट का बटन प्रेस करना है बस देखिए गाइस किता सिंपल था कोई ज्यादा इसमें आपको परिशानी आएगी नहीं कि देखिए हमारे टिकेट वह हो चुगा है तो हम अपनी इमेल देख लेंगे इस इमेल पर हमको टिकेट रि परिशानी बताने इस पूरा समझाना असको तो आपका एक रिप्लेस्मेंट प्रोडक्ट का वह कर देगा और आपका पीक अपका भी अरेज्मेंट कर देगा तो पूरा अरेज्मेंट होने के बाद आपका कम से कम 15 दिन में आपकी बोच रिप्लेस होके आ जाएगी पहले आपका पीकाप होगा उसके बाद जब आपकी बोच वहां के वेरहाउस पहुंच जाएगी उसके बाद वह प्रोडक्ट आपका रिप्लेस्मेंट प्रोडक्ट वहां से स्यूप्ड करेंगे तो देखिए पूरी प्रोसेस मैंने आपको समझा दिए आप कोई भाई यह